Hello friends, welcome to the UPSC analyser. तो आज हम Th March का Indian Express डिस्कस करेंगे। And if you are liking this analysis then please like, share and subscribe. आज संडे का न्यूज़पेपर है, ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है नहीं, लेकिन आज जो भी न्यूज़ आई है उसके रिगार्डिंग हम स्टैटिक पोर्शन देखेंगे। तो अगर आपको स्टैटिक पोर्शन रिवाइज करना है तो आप एनालिसिस देख सकते हैं, अदरवाइज आप स्किप भी कर सकते हैं। And those of you who want to join the Telegram group then they can join. आपको लिंक और चैनल का नेम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब हम आज का न्यूज़ एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट न्यूज़ है, यूक्रेन और रशिया ने टेम्प्रेरी सीज फायर अनाउंस किया है ताकि यहाँ पर ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर्स बनाए जाएँ और जो सिविलियंस उनको यहाँ पर इवैक्यूएट कराया जाए। तो यहाँ पर जो सिटीज़ हैं जैसे कि मैरियोपोल और वोलनोवाखा, यहाँ से जो भी स्ट्रैंडेड सिटीजन्स उनको उनको यहाँ पर निकाला जाए। अब प्रॉब्लम जो इंडियंस स्ट्रैंडेड है उनके लिए प्रॉब्लम ये है, जो ईस्टर्न यूक्रेन में स्ट्रैंडेड है उनके लिए रशिया ज़्यादा पास है एज़ कंपेयर टू कि वो वेस्टर्न फ्रंट पर हैं। लेकिन अथॉरिटीज़ का यही कहना है कि आप वेस्टर्न फ्रंट तक आ जाओ, लेकिन जो यहाँ पर स्ट्रैंडेड इंडियंस उनका ये कहना है कि रशिया हमारे ज़्यादा करीब है एज अगर हम डिस्टेंस से कंपेयर करें तो in terms of distance exiting Ukraine via the east is closer for stranded Indians. लेकिन यहाँ पर ऑफिशियल्स का यही कहना कि आप यहाँ पर वेस्टर्न फ्रंट से क्रॉस करने की कोशिश करो। अब जिसकी वजह से कोऑर्डिनेशन में प्रॉब्लम हो रही है। बाकी यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है नहीं। अब हम आगे चलते हैं। यहाँ पर भी कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है। UGC draft guidelines for multi disciplinary higher education. अब यहाँ पर मल्टी डिसिप्लिनरी हायर एजुकेशन के लिए यूजीसी ने कुछ गाइडलाइंस निकाली है, लेकिन अब ये ड्राफ्ट ही है। अब क्या गाइडलाइंस है? तो बेसिकली जो इंस्टीट्यूशन है वो आपको diverse range of subjects offer करेंगे। किसी को अगर आईआईटी से डिग्री चाहिए और साथ ही में यहाँ पर जेएनयू से डिग्री चाहिए तो ये अब पॉसिबल हो पाएगा। According to the draft guidelines, once admitted, students will be able to complete the first degree at the host institution और इसके अलावा पायनियर इंस्टीट्यूशन से यहाँ पर दूसरी डिग्री भी मिल सकती है और यहाँ पर पूरे एडमिशन प्रोसेस से फिर से जाने की ज़रूरत नहीं है। For example, JNU and IIT Delhi have separate sets of intrinsic strength. जैसे कि स्टूडेंट अगर बीटेक कर रहा है आईआईटी दिल्ली से तो साथ ही में वो मास्टर्स भी कर सकता है जेएनयू से, और इसको करने के लिए उसको वापस से पूरे एडमिशन प्रोसेस से जाने की ज़रूरत नहीं है। तो कंट्री की जो हायर एजुकेशन की रैंकिंग है वो बहुत ज़्यादा ख़राब होती है। आपने बहुत सारे रैंकिंग इंडेक्सेस में देखा होगा जिसमें इंडिया की हायर एजुकेशन की रैंकिंग बहुत ज़्यादा नीचे आती है। तो अब इसको ही रिफॉर्म किया जाएगा, हायर एजुकेशन को रिफॉर्म किया जाएगा, एजुकेशन को बहुत ज़्यादा मल्टी डिसिप्लिनरी बनाया जाएगा। तो guidelines have offered colleges the option of forming clusters. तो यहाँ पर जो भी कॉलेजेस हैं वो क्लस्टर्स बना सकते हैं ताकि जो उनकी वीकनेस है वो कम हो सके, ओवरकम कर सकें अपनी इंस्टीट्यूशनल वीकनेस को और यहाँ पर बच्चों को diverse range of subjects offer कर सकें। तो given the ground realities, UGC's plan is ambitious. तो यहाँ पर जो भी एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं वो degree awarding multi disciplinary autonomous institutions हो सकते हैं बाई 2035। इसके अलावा वो डुअल डिग्रीज भी ऑफर कर सकते हैं। यहाँ पर जो ग्रुप्स ऑफ कॉलेजेस हैं वो एक साथ जोड़कर यूनिवर्सिटीज़ में भी ट्रांसफॉर्म हो सकते हैं और इस प्रपोज रीस्ट्रक्चरिंग की वजह से यहाँ पर जो हायर एजुकेशन का स्टैंडर्ड है वो बढ़ेगा। और जो यहाँ पर इंस्टीट्यूशन सिलॉस है कि फॉर एग्जांपल कोई इंस्टीट्यूशन है सिर्फ वो इंजीनियरिंग की डिग्री दे रहा है, दूसरा इंस्टीट्यूशन यहाँ पर ह्यूमैनिटीज़ में ही डिग्री दे रहा है, तो ये जो सिलॉस है ये ब्रेकअप होगा और यहाँ पर मल्टी डिसिप्लिनरी इंस्टीट्यूशंस बन पाएंगे।
आगे हम चल रहे हैं after Odisha school merger push. अब यहाँ पर क्या था, 2017 में नीति आयोग का एक प्रोग्राम था sustainable action for transforming human capital in education, तो साथ ही ये प्रोग्राम था। इसके चलते स्कूल रैशनलाइजेशन किया जा रहा था। फॉर एग्जांपल जिस स्कूल में बहुत कम इनरोलमेंट है तो उन स्कूल्स को यहाँ पर बंद कर दिया जाएगा और उसको यहाँ पर मर्ज कर दिया जाएगा। जो भी बच्चे उस स्कूल में थे उनको यहाँ पर पास वाले स्कूल में इनरोल करा दिया जाएगा। लेकिन इसकी वजह से देखा गया कि बहुत सारे बच्चे ड्रॉप आउट कर रहे हैं। तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया गया है। फॉर एग्जाम्पल जो 14 स्टूडेंट्स एक पर्टिकुलर स्कूल में थे, फिर उनको यहाँ पर मर्ज कर दिया गया किसी और स्कूल के साथ, लेकिन वो स्कूल 3 किलोमीटर दूर है और ये जो बच्चे आते हैं बहुत ही इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से आते हैं, जिसकी वजह से वो उस स्कूल तक नहीं जा पा रहे, उनके पेरेंट्स उन्हें उस स्कूल तक नहीं पहुँचा पा रहे हैं, तो ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। तो after Odisha school merger push, result is out, students not back in class after reopening. Protest brought changes in Jammu and Kashmir delimitation plans. तो अभी यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर का जो डीलिमिटेशन प्लान है उसका सिर्फ ड्राफ्ट ही आया है, ड्राफ्ट भी हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। तो यहाँ पर हम डीलिमिटेशन के बारे में डिस्कस करेंगे कि डीलिमिटेशन होता क्या है। तो delimitation literally means the process of fixing limits और boundaries of territorial constituencies in a state that has a legislative body. तो यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूएंसीज को जो डिवाइड किया जाता है उसको ही यहाँ पर डीलिमिटेशन बोलते हैं। अब ये डीलिमिटेशन करता कौन है, तो इसके लिए बनती है डीलिमिटेशन कमीशन, जिसको बाउंड्री कमीशन के नाम से भी जाना जाता है। These bodies are so powerful कि इनका कोई भी जुडिशियल रिव्यू नहीं होता है, तो इनको किसी भी कोर्ट के सामने चैलेंज नहीं किया जा सकता इनके डिसीजन को। तो these bodies are so powerful that its order have the force of law and they can't be challenge before any court. Composition of the commission, तो according to the delimitation commission act 2002, delimitation commission में 3 मेंबर्स होते हैं। जो फर्स्ट मेंबर होता है वो होता है सर्विंग और रिटायर्ड जज of the supreme court, जो कि चेयरपर्सन होता है। सेकंड मेंबर होता है चीफ इलेक्शन कमिश्नर और election commissioner nominated by the chief election commissioner, और यहाँ पर थर्ड मेंबर होता है state election commissioner as ex officio members. तो यहाँ पर 3 मेंबर होते हैं डीलिमिटेशन कमीशन में। कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस क्या है, तो अंडर आर्टिकल 82 जो पार्लियामेंट है वो डीलिमिटेशन एक्ट के तहत डीलिमिटेशन कमीशन बनाती है आफ्टर एवरी सेंसस, और आर्टिकल 170 में जो स्टेट्स हैं उनको भी टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवाइड किया जाता है as per delimitation act after every census. तो आर्टिकल 82, आर्टिकल 170, इसके अलावा किसी भी कोर्ट के सामने डीलिमिटेशन कमीशन का जो भी ऑर्डर उसको चैलेंज नहीं किया जा सकता है। आगे चलते हैं, ये हम डिस्कस नहीं करेंगे। यहाँ पर भी एक भी आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं है, बस यहाँ पर एक पॉइंट ये और जो हमने डिस्कस नहीं किया है इंपॉर्टेंट तो ये भी नहीं है। जो यूक्रेन है वहाँ पर मिनरल्स बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, जैसे कि iron, magnesium and other mineral producers in the world. तो यूक्रेन के ऊपर जिसका भी इन्फ्लुएंस होगा उसको ये सारे एनर्जी रिसोर्स मिलेंगे। तो it sits on important energy resources of immense value to any power that controls it. तो यहाँ पर यूक्रेन के पास बहुत सारे मिनरल्स हैं, जैसे कि iron, magnesium and other mineral producers in the world. तो यूक्रेन, इसके अलावा जो रशिया है, रशिया की एक और ये भी नीड है कि रशिया को वार्म पोर्ट की ज़रूरत है। तो उस वजह से भी यहाँ पर एक रीज़न हो सकता है कि रशिया क्यों यहाँ पर यूक्रेन के ऊपर इन्वेड कर रहा है। तो एक रीज़न है वार्म पोर्ट की, यहाँ पर रशिया के पास वार्म पोर्ट नहीं है।
आगे हम चलते हैं। ये जो आर्टिकल था आपको अगर लग रहा हो इंपॉर्टेंट है तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है। इसमें बेसिकली यही बताया गया है कि हम बहुत सारी वेब सीरीज़ या मूवीज़ देखते हैं जिसमें हमें ये दिखाया गया है जो यंग जनरेशन है उसमें सुसाइड के रेट्स बढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर कोई भी अगर फिल्म बनती है वो सिर्फ विविड इमेजिनेशन से नहीं बनती, जो सोसाइटी में चल रहा होता है वही हमें देखने को मिलता है। तो यहाँ पर ऑथर ने रीज़न बताया कि क्या रीज़न हो सकते हैं कि जो आज के इनोसेंट बच्चे हैं वो ज़्यादा फ्रेजाइल हैं और उनमें सुसाइड रेट्स ज़्यादा देखने को मिलते हैं। लेकिन ऐसा कोई मुझे पॉइंट इंपॉर्टेंट नहीं लगे जो कि आप कोट कर सकते हो, इसीलिए इसे हम डिस्कस नहीं करेंगे। पॉक्सो, अब पॉक्सो को हम यहाँ पर डिटेल में पढ़ेंगे तो वंस एंड फॉर ऑल ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। अब जो पॉक्सो एक्ट है वो इनेक्ट किया गया था 2012 में, स्पेशली टू प्रोटेक्ट चिल्ड्रन जो कि 18 साल से कम है। तो जो चिल्ड्रन होते हैं पॉक्सो में तो उनको चिल्ड्रन माना जाता है जो कि यहाँ पर 18 साल से कम है, और इनको प्रोटेक्ट किया जाएगा from sexual assault, sexual abuse, sexual harassment and pornography. इसके अलावा एक्ट ये मैंडेट करता है जो इन्वेस्टिगेशन है वो दो महीने में कंप्लीट हो जानी चाहिए और जो ट्रायल है वो छः महीनों में पूरा हो जाना चाहिए। The act defines a child as any person below eighteen years of age. तो जो भी यहाँ पर अट्ठारह साल से कम है उसको यहाँ पर चाइल्ड कंसिडर किया जाएगा। इसके अलावा सेक्सुअल असॉल्ट को एग्रीवेटेड कब कंसिडर किया जाएगा, अगर यहाँ पर जो अब्यूज चाइल्ड है वो मेंटली इल है। इसके अलावा अगर अब्यूज कमिट किया गया किसी ऐसे पर्सन के द्वारा जो कि यहाँ पर ट्रस्ट की पोजीशन में है, for example police officer, doctor, इसके अलावा कोई रिलेटिव जो यहाँ पर ट्रस्ट या अथॉरिटी की पोजीशन में अगर उसने सेक्सुअल अब्यूज़ किया है तो यहाँ पर इसको एग्रीवेटेड सेक्सुअल असॉल्ट माना जाएगा। तो member of the armed forces और security forces, a public servant, a person in a position of trust और अथॉरिटी ऑफ द चाइल्ड, जैसे कि फैमिली मेंबर, पुलिस ऑफिसर, इसके अलावा कोई स्टाफ ऑफ ए हॉस्पिटल, तो यहाँ पर माना जाएगा एग्रीवेटेड सेक्सुअल असॉल्ट। अब यहाँ पर पनिशमेंट क्या है, तो रिग्रेस पनिशमेंट है दस सालों के लिए। इसके अलावा लाइफ टाइम इम्प्रिजनमेंट भी हो सकता है for aggravated penetrative sexual assault. जो एक्ट है वो मैंडेटरी करता है कि इन केसेस को रिपोर्ट करना है, तो जिसको भी इस केस के बारे में अवेयरनेस है तो उसको यहाँ पर रिपोर्ट करना। अगर वो रिपोर्ट नहीं करता और उसको केस के बारे में पता हो तो उसको भी यहाँ पर सज़ा हो सकती है छः महीने की। It also prescribes punishment to the people who traffic children for sexual purposes. तो यहाँ पर ट्रैफिकिंग जो होती है बच्चों की, उसके चलते भी यहाँ पर पनिशमेंट दिया जाता है। इसके अलावा एक्ट उसको भी पनिशमेंट देता है जो कि फॉल्स कंप्लेंट्स करते हैं या फिर अनट्रू इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे। एक्ट को 2019 में अमेंड किया गया था। अब 2019 में अमेंड करके कुछ चेंजेस किए गए थे, तो aggravated penetrative sexual assault under the POCSO act 2012 is the equivalent provision for aggravated rape. और इसके अलावा यहाँ पर भले ही ऐसा कोई कहे कि हमने कंसेंट ली थी, लेकिन 18 साल से कम की बच्चे के पास इतनी अकल नहीं होती कि वो कंसेंट दे सके, इसीलिए इसको रेप ही कंसिडर किया जाएगा। तो under POCSO the consent of a person under the age of 18 is irrelevant regardless of the nature and circumstance, इसीलिए कोई भी सेक्स माइनर के साथ यहाँ पर रेप ही कंसिडर किया जाएगा। तो आई होप आपको पॉक्सो एकदम डिटेल में समझ आ गया। अब हम आगे चलते हैं।
यहाँ पर कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है। प्रेडेटरी प्राइसिंग एक वर्ड आया कि प्रेडेटरी प्राइसिंग क्या होती है, तो बेसिकली प्रेडेटरी प्राइसिंग क्या होती है कि जानबूझ के यहाँ पर जो कंपनी है वो अपने प्राइसेस इतने ज़्यादा कम कर ले कि उसका ही सामान यहाँ पर ख़रीदा जाए और बाकी कंपटीशन पूरी तरीके से ख़त्म हो जाए। आप अगर एग्जाम्पल सोचो तो आप जियो का एग्जाम्पल सोच सकते हो। जब जियो आया था तब उसके प्राइसेस इतने ज़्यादा कम थे उसके रिचार्ज के कि उसकी वजह से जो भी मार्केट में कंपटीशन था वो पूरा खत्म हो गया था। तो predatory pricing is the illegal act of setting prices low to attempt to eliminate the competition. तो प्रेडेटरी प्राइसिंग क्या करता है, बेसिकली इतना ज़्यादा कम प्राइस रख देता है कि जो कॉम्पिटिशन वो खत्म हो जाता है और मार्केट में एक तरह की मोनोपोली या हेजेमनी आ जाती है। अभी इलीगल तो है प्रेडेटरी प्राइसिंग, लेकिन इसको इलीगल इस्टेब्लिश करना कि ये इलीगल है ये प्रूफ करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है। इसीलिए प्रेडेटरी प्राइसिंग होती तो है लेकिन उसके चलते किसी को यहाँ पर सज़ा नहीं हो पाती है। ये इलीगल है, सज़ा इसीलिए नहीं हो पाती क्योंकि पता ही नहीं चलता, प्रूफ ही नहीं कर सकती कि ये इलीगल है। क्योंकि अब कंपनीज तो यही कहते हैं कि प्रिंसिपल होता है हमारा कि हम यहाँ पर कम प्राइजेज में सर्विसेज ऑफर करें, कम प्राइजेज में ऑफर करेंगे तभी हम मार्केट में कॉम्पिटिटिव हो पाएंगे। तो predatory pricing violates antitrust laws as it makes market more vulnerable to a monopoly. However, allegations of the practice can be difficult to prosecute क्योंकि जो डिफेंडेंट है वो आर्ग्यू कर सकता है कि लोअरिंग प्राइस तो पार्ट है नॉर्मल कॉम्पिटिशन का, अगर कॉम्पिटिटिव रहना है तो प्राइसेस को तो लोअर करना ही पड़ेगा, rather than an deliberate attempt to undermine the market place. आगे चलते हैं, यहाँ पर कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है। वर्ड पे जब हम डिस्कस करेंगे तो यहाँ पर रशिया ने यही कहा है कि ये जो हमारे ऊपर सैंक्शंस लगाए गए हैं हम इसको डिक्लेरेशन ऑफ ए वॉर मान रहे हैं। तो imposed against Russia since his military invasion of Ukraine is akin to a declaration of war. और यही कहना रशिया की कि यूक्रेन ने अगर यहाँ पर अभी तक रेबल्स लड़ते रहे रशियन आर्मी से तो यहाँ पर जो यूक्रेन है वो अपना स्टेटहुड खो देगा। And warning that Ukraine might lose its statehood if its leaders continue to resist his military invasion of the country. अब यहाँ पर इनकी एक डिमांड है जो यहाँ पर यूक्रेन के प्रेसिडेंट है कि जो यूक्रेन है उसको यहाँ पर नो फ्लाई जोन डिक्लेयर कर देना चाहिए, लेकिन नेटो ने नो फ्लाई जोन डिक्लेयर करने से मना कर दिया है क्योंकि इसकी वजह से जो कन्फ्लिक्ट है वो यहाँ पर और ज़्यादा ब्रॉडन हो सकता है। आज के न्यूज़पेपर में बस इतना ही। आई होप आपको आज का न्यूज़पेपर समझ आ गया हो। If you like the video then please like, share and subscribe. Thank you and have a nice day.